नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel prega hub में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको लड़का होने के ऐसे चार अनोखे लक्षण बताने वाला हूं जो कि आपको किसी ने नहीं बताए होंगे और बताए होंगे तो इनके अलावा और भी लक्षण बताए गए होंगे। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है, वीडियो को ज़रा सा भी स्किप ना करें और पूरा ज़रूर देखना, जिससे आपके समझ में वीडियो आ जाए और आपके पास वो लक्षण मैं जो कहना चाहता हूं वो पहुंच जाएं। तो दोस्तों, जो अभी तक किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे हर ज़रूरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर आ जाएगी। तो आइए दोस्तों, आपको बताते हैं वो ऐसे अनोखे लक्षण कौन-कौन से हैं जो कि सीधा लड़का होने की तरफ इशारा करते हैं। दोस्तों, आप जानते हैं कि हमारे भारत देश में लिंग का परीक्षण करवाना एक गैरकानूनी अपराध है, यानी कि हम अल्ट्रासाउंड द्वारा यह पता नहीं लगा सकते हैं कि हमारे घर में जो बच्चा पल रहा है वो एक Baby boy है या एक बेबी गर्ल है, क्योंकि दोस्तों अल्ट्रासाउंड हमारे देश में वर्जित है। अल्ट्रासाउंड का यूज़ करना हमारे देश में वर्जित है, यानी कि लिंग का परीक्षण हमारे देश में करवाना मना है। तो दोस्तों, जो गर्भवती महिलाएं होती हैं, जब वह प्रेग्नेंट हो जाती हैं, यानी कि pregnancy के दौरान उनके मन में सिर्फ एक ही ख्याल चलता रहता है कि जो उनका होने वाला बच्चा है वह कौन है, एक Baby boy है या एक बेबी गर्ल है। तो दोस्तों, इसी जिज्ञासा को दूर करने के लिए हमारे घर की जो बड़ी बुजुर्ग महिलाएं होती हैं वो अपने द्वारा अपने ऊपर जो बीते हुए लक्षण हैं उनको बताती हैं। यानी कि जब उन्होंने घर में घर में जो बच्चा पल रहा था तो उनके साथ ये ये लक्षण हुए थे और ये लक्षण होने पर उनको लड़की पैदा हुई थी और ये लक्षण होने पर उनको लड़का पैदा हुआ था। तो ऐसे ही कुछ लक्षण आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ जो कि हमारे बड़े बुजुर्गों द्वारा बताए गए हैं। तो दोस्तों, पहला जो लक्षण होता है वह होता है आपके फेस पर दिखाई देता है। अगर दोस्तों pregnancy के दौरान आपका फेस पहले से ज़्यादा भद्दा दिखाई देता है, यानी कि पहले से ज़्यादा आपका चेहरा ब्लैक सा हो गया है और आपके चेहरे पर झुर्रियाँ, मुहासे, फुंसी आदि आपको दिखाई देने लग गए हैं, तो यह लक्षण एक garbhmeladka hone का माना जाता है। यानी कि आप अनुमान लगा सकते हैं अगर यह लक्षण आपको आपकी pregnancy में देखने को मिले तो आपके गर्भ में एक बेटा पल रहा है। और दोस्तों जो दूसरा लक्षण होता है वह होता है आपके पेट से। अगर दोस्तों pregnancy में आपका पेट नीचे की तरफ झुका हुआ होता है और आ, उसका जो बुरा भार है वह आपको नीचे की तरफ ज़्यादा महसूस होता है और आपका पेट आपको फुटबॉल के समान दिखाई देता है, तो भी आप अनुमान लगा सकती हैं कि आपके गर्भ में जो बच्चा पल रहा है वह एक Baby boy है, यानी कि आपने एक Baby boy को ही कंसीव किया है। और दोस्तों जो तीसरा लक्षण होता है वह होता है आपके निप्पल्स से। अगर दोस्तों pregnancy के दौरान आपके निप्पल्स पहले से ज़्यादा डार्क हो गए हैं, यानी कि पहले से ज़्यादा उनमें ब्लैक पन आ गया है, यानी कि पहले के मुताबिक वह काले पड़ गए हैं, तो भी यह लक्षण एक garbhmeladka hone का माना जाता है। और दोस्तों चौथा लक्षण जो होता है वह होता है आपके हेयर से, यानी कि आपके बालों से। अगर pregnancy के दौरान आपके बाल पहले के मुताबिक झड़ना स्टार्ट हो गए हैं और झड़ते रहते हैं और उनमें बिल्कुल भी साइन आपको दिखाई नहीं दे रहा है, तो दोस्तों आप अनुमान लगा लें निश्चित ही आपके घर में एक बेटा पल रहा है। तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे अनोखे लक्षण जिन्हें आप देखकर अपनी pregnancy में पता लगा सकते हैं कि आपके घर में एक Baby boy पल रहा है, यानी कि आपने एक Baby boy को कंसीव किया है। दोस्तों पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए थैंक्स फॉर वाचिंग वीडियो।